नमस्कार, जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। सभी संगवारी मन का राम राम। मैं आप सभी का दोस्त प्रांजल जायसवाल आपके सामने फिर एक नए औषधि पौधा लेकर आया हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हमारे चारों ओर अनेक प्रकार के जड़ी बूटी पौधे हैं, उनके बारे में जानकारी हमेशा लाता रहता हूँ। आपको हमारी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे हमारे वीडियो बनाने के लिए मनोबल मिलता है। आप लोग जिस जड़ी बूटी को देख रहे हैं इसे हमें ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप इसे देख करके पहचान चुके होंगे। इसे जामुन कहते हैं। यह पेट रोग, चेहरे के फोड़े फुंसी, शुगर, बवासीर, पेशाब में जलन, मोतियाबिंद, पीलिया आदि सभी प्रकार की बीमारियों में इसका चमत्कारिक औषधीय प्रयोग देखने को मिलता है। और ज़्यादा समय न लेते हुए इसके औषधीय प्रयोगों के बारे में हम आपको बतला रहे हैं, कृपया ध्यान लगाकर सुनिए और समझिए। यह बहुत ही आयुर्वेदिक और चमत्कारिक जड़ी बूटी है। यदि किसी व्यक्ति को गैस, कब्ज, खूनी दस्त, पेचिश, कभी-कभी खाते खाते ही टॉयलेट जाना पड़ जाता है, पेट में मरोड़, दर्द, पाचन क्रिया की कमजोरी, अल्सर, गैस, सभी प्रकार की बीमारियों के लिए यह रामबाण इलाज है। इसके लिए जामुन की छाल को पीस करके 100 एम एल तक के रस निकाल करके इसको पीने से पेट संबंधित सभी प्रकार की बीमारियां दूर हो जाती हैं। और यदि इसके स्वाद कड़वा टाइप का होता है, कसैला, इसलिए आप इसमें काला नमक डाल के इसका उपयोग किया जा सकता है। इसका दूसरा सबसे बड़ा महत्वपूर्ण चमत्कारिक प्रयोग जामुन का यह है कि चेहरे में दाना, फोड़ा, फुंसी हो जाता है तो इस जामुन के पत्ते को पीस करके इसका रस निकाल लीजिए और एक चुटकी फिटकरी मिलाइए और इसको चेहरे पर लेप कीजिए। चेहरे के दाना, फोड़ा, फुंसी, पिंपल सभी दूर हो जाएंगे। इस प्रकार से इसके जामुन के औषधि प्रयोग बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही फायदेमंद इसके औषधीय प्रयोग हैं। और इसके अलावा जामुन की छाल एवं पत्ते शुगर रोगी वाले लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। खून को साफ करता है और तथा विषैले पदार्थ को यह शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। जामुन की छाल का रस ताज़ा ताज़ा उपयोग करने से शुगर रोग दूर होता है। आठ से दस दिन तक उपयोग करने से या फिर जामुन के फल की गुठली का पाउडर बना करके उपयोग करने से शुगर रोग दूर हो जाता है। इसके अलावा यदि दांतों में खून आता है, पीप मवाद, पायरिया रोग हो गया है, दांतों से बदबू आता है तो जामुन के पत्ते को चबाइए और चबा करके थूक दीजिए व रस चूसिए, जिससे मुंह के बदबू दूर हो जाता है और पायरिया और पीप मवाद का आना, खून का निकलना बंद हो जाता है।
इसके अलावा इस जामुन का उपयोग खूनी बादी दोनों प्रकार के बवासीर को रोग को दूर करने में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को बवासीर है तो इस जामुन की छाल 100 ग्राम पीस करके इसमें 50 एम एल रस निकालिए तथा आधा चम्मच इसमें फिटकिरी का पाउडर मिला दीजिए और इसे चाल कर पीजिए। खूनी व बादी दोनों प्रकार के बवासीर होने में यह फ़ायदा करता है। यह चार से पाँच खुराक इसका उपयोग करने में इसका फ़ायदा नज़र आने लगता है और किसी भी प्रकार के बवासीर हो उसे ठीक करने में बहुत ही महत्वपूर्ण और मेरा प्रायोगिक जड़ी बूटी है। इसका हम प्रयोग करके देख चुके हैं, यह बहुत ही फ़ायदा काम करता है बवासीर के लिए। इसके अलावा इस जामुन का बहुत महत्वपूर्ण उपयोग यह है कि यदि किसी व्यक्ति को पेशाब में जलन, पेशाब रुक रुक कर आना, पेशाब त्याग करने में कठिनाई, रंग बदलना आदि प्रकार की समस्या है तो ताज़े ताज़े पत्तों को पीस करके 20 ग्राम का स्वरस निकाल करके 250 ग्राम दही या माठा मिला करके दिन में दो बार दिया जाए तो पेशाब में जलन, रंग बदलना सभी ठीक हो जाते हैं। शहर में जामुन ना होने के कारण इसके फल का सिरका आप ला करके उपयोग कर सकते हैं। सिरका को सुबह शाम उपयोग करने से जलन, कब्ज, गैस, पेट में मरोड़, पेट में दर्द, जामुन के फल का शरबत का उपयोग भी कर सकते हैं। इस प्रकार से इस जामुन के औषधि प्रयोग बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसके बारे में जानकारी लेकर बहुत ही धन्य हो जाएंगे। यह बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं जो आपको कोई भी वैद्य आपको नहीं बताएगा, लेकिन हम आपको बता रहे हैं, इसको समझिए और जान लीजिए यह जड़ी बूटी के बारे में। यदि किसी का कान बहता हो, कानों से खून पीप मवाद आता हो तो बहते हुए कान को रोकने के लिए जामुन की छाल से भी ठीक हो जाता है। जामुन की छाल का स्वरस पाँच एम एल और पाँच ग्राम इसमें शहद मिला करके इसको कानों में डालने में इसका मवाद दूर हो जाता है। इसको साफ करके दो से तीन बूंद कान में डाल दीजिए, कान के अंदर के घाव ठीक हो जाता है। इतना ही बहुत फ़ायदेमंद जड़ी बूटी है। यदि किसी को मोतियाबिंद की समस्या है आँखों में तो इस जामुन की गुठली के पाउडर को शहद मिला करके सुबह शाम सेवन करने से आँखों के मोतियाबिंद ठीक हो जाता है। इसके अलावा जामुन की गुठली को जला करके राख बना लें तथा एक चुटकी राख को एक ग्राम शहद में मिला करके इसे काजल की तरह आँखों में लगाने से मोतियाबिंद, आँखों का जलन, आँखों में कचरा जाना, आँखों में लालिमा, आँखों के संबंधित सभी प्रकार की बीमारियों में इसका प्रयोग किया जा सकता है।
इसके अलावा इस जामुन छाली का उपयोग पीलिया रोगों में भी किया जाता है। पीलिया रोग हो जाने पर जामुन की छाल का स्वरस पचास एम एल से में सहजन का स्वरस मिला कर के खाली पेट में दिया जाए तो पीलिया रोग चार से पाँच दिनों में ठीक हो जाता है। इस प्रकार इस औषधि के बारे में आप जानकर हैरान हो जाएंगे, दंग हो जाएंगे। इसी प्रकार के और नए नए औषधि पौधों के बारे में जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Cg pranjal 36 को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले नोटिफिकेशन आप जल्द से जल्द पा सकें। धन्यवाद। जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।